हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका Paper Hacker Channel में। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं आपको English literature BA second semester का फर्स्ट पेपर पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो जो हमारा चैप्टर है Ode To a Nightingale, उसका मैं एक और इम्पोर्टेंट स्टेंजा लेकर आया हूं आपके लिए, ठीक है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं इस स्टेंजा को। I can not see what flowers are at my feet, यानी कि मैं नहीं देख सकता कि किस तरह के पेड़ पौधे मेरी तरफ या मेरे आसपास के क्षेत्र में उग रहे हैं। क्या हो रहा है? उग रहे हैं, निकल रहे हैं। Nor what soft incense hangs upon the boughs, ठीक है, क्या है? Nor what soft incense hangs upon the works, और ना ही, और ना ही वो ये देख सकता है, ना ही ये महसूस कर सकता है अपने आसपास किसी भी प्रकार की सुगंध को, अपने आसपास किसी भी प्रकार की सुगंध को, ठीक है। बट लेकिन इन इनबेल्म्ड डार्कनेस, लेकिन इतने घने अंधेरे में भी, इतने छत विमुख यानी कि घने अंधेरे में भी गैस ईच स्वीट, वह इस मधुरता को, इस सुगंध को क्या कर सकता है, महसूस कर सकता है। Where with the seasonable month endues, जब जो सीजनेबल मंथ है वो खत्म हो जाता है। सीजनेबल मंथ यानी कि पेड़ पौधों को उगने के लिए सबसे अच्छा मंथ किसको माना है उसने? मई महीने को, यानी मई के महीने को उसने क्या बोला है? सीजनेबल मंथ बोला है। The grass, घास, थिकेट झाड़ियाँ, and the fruit tree wild, और जो फल फलाद के जो पेड़ हैं जंगली, जंगल में, ठीक है, उसके आसपास के। White hawthorn and the pastoral eglantine, eglantine, white hawthorn एक तरह का एक फूल होता है और पेस्ट्रॉल एग्लेंटाइन भी एक तरह का एक क्या होता है, फूल होता है, ठीक है।
Fast fading violets covered up in leaves, यानी कि जो जल्दी ही मुरझा जाते हैं, जो वॉयलेट्स, वॉयलेट्स भी क्या होते हैं, एक तरह के फूल होते हैं, जो जल्दी मुरझाने वाले जो वायलेट्स हैं वो घिर गए हैं, उनके ऊपर किस तरह की, किस, किसको उसकी, उनको जो है किसने घेर लिया है, उनको घेर लिया है पत्तियों ने, लीव्स मीन्स पत्तियों ने। And mid day mid May's eldest childs, और ये जो बच्चे हैं, सॉरी ये जो फूल हैं, कौन से, white hawthorn, grass thicket, fruit tree wild, pastoral eglantine, और जो वॉयलेट्स हैं, ये जो जिस तरीके भी ऊपर अपने फूल पड़े हुए हैं वो क्या है, मिड मेज एल्डेस्ट चाइल्ड, मई के जो हैं सबसे बड़े बच्चे हैं, यानी कि मई में सबसे पहले उगने वाले ये पौधे हैं, ठीक है। The coming musk rose full of dewy wine, the murmurous haunt of fly summer eves, यानी कि जो मधुमक्खियों का जो छत्ता होता है, यानी कि जो मधुमक्खियों का जो ग्रुप होता है वो मस्ट रोज, मस्ट रोज एक जगह है, वहाँ पर जाकर बैठता है आनंद पूर्वक, ठीक है। रेफरेंस सेम एज अबव, यानी कि जो पहले के स्टैंजाज में हमने रेफरेंस लिखा है वही हमें रेफरेंस इस वाले स्टैंजाज में भी करना है और कॉन्टेक्स्ट भी उसी की तरह लिखना है, ठीक है। Explanation, the poet tries to achieve the height of nightingale, जो कवि है, पोएट है, वो प्रयास कर रहा है किसका, अचीव, प्राप्त करने का, द हाइट ऑफ नाइटिंगेल, यानी जिस ऊंचाई पर जो नाइटिंगेल बुलबुल है वो उड़ रही है उस ऊंचाई पर जाने का प्रयास कर रहा है। देयर इज ग्लूम, यानी कि वहाँ पर क्या है, एक उदासी है, क्या है, उदासी है, due to density of the green foliage, किसके कारण, ड्यू टू मीन्स किसके कारण, ऑफ द ग्रीन फोलिएज, जो हरी पत्तियाँ हैं उनकी किस्मत है ऐसी कि वहाँ पर क्या है, सिर्फ दुख है, क्या है, उदासी छाई हुई है। बट नाउ, लेकिन अब, एंड देन, और तब, light is brought from above when the breezes move the leaves and branches.
तब light is brought from above, light जो है यानी प्रकाश जो है वो ऊपर से आ चुका है। When the breezes, जो हवाएँ हैं, जब हवाएँ मूव द लीव्स, छोड़कर चली जाती हैं, यानी कि या फिर उनको हिलाती हैं, किसको, पत्तियों को और ब्रांचेस को हिलाती हैं। ऑफ द ट्रीज, पेड़ की। The darkness of the forest obstructs the visual enjoyment of the poet, यानी कि जो डार्कनेस ऑफ द फॉरेस्ट यानी कि जंगल का जो अंधेरा है वो ऑब्स्ट्रक्ट्स रोकता है the visual enjoyment of the poet, जो विजुअल यानी कि सादृश्यतापूर्ण जो एंजॉयमेंट ले रहा है पोएट उसको रोकता है जंगल का अंधेरा, क्योंकि रात्रि में उसको कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। He is not able to see what trees and flowers are grooming around him. वह ये देखने में सक्षम नहीं है कि किस तरह के पेड़ और जो फूल हैं वो उसके आसपास जो हैं ग्रो कर रहे हैं, उग रहे हैं। Nor he is able to notice, और ना ही यह वह देख सकता है, नोटिस कर पाता है कि what sweet smelling blooms are grooming on the branches of the trees, और किस तरह की ये मन को मोह लेने वाली जो स्मेलिंग है, स्वीट स्मेलिंग, अच्छी मीठी खुशबू है, वो किस तरह के पेड़ों से आ रही है, कौन सी डाली से आ रही है। But the darkness is sweetened by these flowers, लेकिन इस अंधेरे में भी मिठास घोल दी गई है, किसके द्वारा, इन फूलों के द्वारा। एज, जैसे कि the whole atmosphere is pervaded by the sweet fragrance of the flowers, जो संपूर्ण वातावरण है, क्या है, संपूर्ण वातावरण है वो व्याप्त हो गया हो, भर गया हो, by the sweet fragrance of flowers, मीठी सुगंध के साथ, फूलों की मीठी सुगंध के साथ। Though the poet is not able to see the flowers, इसलिए यद्यपि, दो मीन्स यद्यपि, the poet is not able to see the flowers, जबकि जो पोएट है वो सक्षम नहीं है फूलों को देख पाने में। He can certainly recognise each of them by their fragrance, लेकिन वह आसानी से पहचान सकता है ईच ऑफ देम, उन सभी को, बाय देयर फ्रेग्रेंस, उनकी खुशबुओं से, उनकी सुगंध से। He can guess the grass, वह गैस कर सकता है ग्रास को, महसूस कर सकता है घास को, द वशिस झाड़ियों को, एंड द वेरियस फ्लावर्स और जो तरह तरीके के फूल हैं वहां पर, which the flowery month of May has produced, जो प्रोड्यूस्ड करे जाते हैं, उगते हैं किसके मंथ में, फूलों के महीने में। कौन सा मंथ है, मई, ठीक है। The, the poet can also guess the sweet blossoms, जो पोएट है वो महसूस और भी कर सकता है sweet blossoms growing in the wild fruit trees, जो स्वीट ब्लॉसम्स हैं, मीठे मीठे फल हैं जो उग रहे हैं किन पर, growing on the wild fruit trees, जो जंगल के मीठे पेड़ों पर उग रहे हैं, इन द फॉरेस्ट, जंगल में। He can guess by the smell, वह आभास कर सकता है, महसूस कर सकता है बाय द स्मेल, सुगंध के द्वारा, खुशबू के द्वारा, that white हैथ्रॉन, कि वो क्या है, वाइट हैथ्रॉन है या फिर एग्लेंटाइन है या वॉयलेट्स हैं, विच फेड टू क्विकली, जो बहुत ही जल्दी क्या हो जाता है, मुरझा जाते हैं, ठीक है। As well as the musk rose, और इसी की तरह musk rose, the first flower to blossom, जो पहला फ्लावर मस्ट रोज क्या है, ऐसा ही एक फ्लावर है, एक पहला ऐसा फूल है जो खुशबू देता है, महकता है, blossom in the middle of May, मई के बीच में, आर ऑल ग्रोइंग हेयर, और ये जो भी हैं, ये जितने भी हैं वाइट हैथॉर्न और एग्लेंटाइन वॉयलेट्स, ये जितने भी फूल हैं वो पूरे मई में ही उग रहे हैं। कोई बीच में उग रहा है, कोई पहले उग रहा है और कोई मई के लास्ट तक। The sweet juice of the musk rose, यानी कि मस्क रोज का जो स्वीट जूस है, मीठा रस है, will attract the multitude of the humming bees, वो अट्रैक्ट अपनी ओर खींचता है द मल्टीट्यूड संख्या में, बहुत ज्यादा संख्या में, किसको, हमिंग बीज को, किसको, हमिंग बीज को, मधुमक्खियों को। In other words the musk roses will be the favourite haunt of the for the buzzing bees, और दूसरे संसार में द मस्क रोजेज, यानी कि जो मस्क रोजेज हैं, मस्क रोज जो जगह है, will be the favourite haunt for the buzzing bees, बहुत ही फेवरेट जगह है उनकी किनके लिए? बजिंग बीज के लिए, मधुमक्खियों के लिए। The poet can enjoy all these aspects of nature. जो पोएट है, कवि है, वो इन सभी एस्पेक्ट्स, जो तत्व हैं इनके नेचर के, इन सभी को, प्रकृति के नेचर तत्वों को सभी को क्या कर सकता है, आनंद ले सकता है। With the help of his sense perception, अपने किसके द्वारा, अपने इंद्रियों के द्वारा। किसकी सहायता से? इंद्रियों की सहायता से। Keats is a sensuous poet, hence while describing nature. Keats जो है वो एक कामुकतापूर्ण कवि थे। हेंस जबकि वाइल डिस्क्राइबिंग नेचर, लेकिन जब वो डिस्क्राइब करते थे, बताते थे नेचर के बारे में, ही refers to the various flowers ETC. वह किसको रेफर्स करते थे, किसके बारे में बताते थे? तरह तरीके के फूलों के बारे में। Which appeal to sense of sight, जो उनकी इंद्रियों को देखने के लिए प्रभावित करता था। साइट दृश्य, स्मेल सुगंध, एंड टच और छूने के लिए। In the last line the music of the long vowels is noteworthy. Last lines में जो लंबे लंबे सुर लगाए गए हैं म्यूजिक के, वो जो है क्या है, नोटवर्दी हैं, उल्लेखनीय हैं। ठीक है। Figure of speech onomatopoeia can be traced here by adding the beauty. यानी कि इस तरह की सुंदरता को दर्शाने के लिए किस प्रकार का फिगर ऑफ स्पीच बताया गया है, ओनोमोटोपोइया। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, हमारे साथ जुड़े रहिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें। ठीक है, और हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.